हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे जो भी विद्यार्थी यूपी deled से यूपी से deled करना चाहते हैं और उन्होंने प्रवेश लिया है प्रथम सेमेस्टर में, तो यह वीडियो इन सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। देखिए, आप अगर deled में प्रवेश ले लिए हैं तो आप कहीं ना कहीं भविष्य में आपके मन में ये दृढ़ इच्छा है कि आप शिक्षक बनकर इस देश और इस समाज की सेवा करना चाहते हैं, है ना। तो अगर आप यहाँ आ गए हैं तो आप पूर्ण पूर्ण मनोयोग के साथ इसमें अपना पूरा समय देंगे और पूरी ईमानदारी के साथ इसकी तैयारी करेंगे। लेकिन तैयारी करने से पहले आप किसी भी परीक्षा की तैयारी करते हैं, किसी भी एग्ज़ाम में बैठते हैं, तो उससे पहले आपको उसका syllabus जान लेना बहुत ज़रूरी है। कुल कितने पेपर रहने वाले हैं, इन सारी जानकारी जो आपको मिलेगी वो सारी वीडियोस के माध्यम से आपको मिल जाएगी। जो विद्यार्थी deled में प्रवेश ले लिए हैं और अगर रेगुलर क्लास करना चाहते हैं, आप कॉलेज नहीं जा पाते हैं, आपका कॉलेज दूर है, आप वर्किंग में हैं, आप कहीं बाहर रहते हैं, आप गृहिणी हैं, तो यह चैनल आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है। तो जो विद्यार्थी प्रवेश ले लिए हैं अब इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अब आपका जो प्रशिक्षण है, प्रशिक्षण के दौरान भी आपको यहीं से सारी जानकारियाँ मिलेंगी। देखिए, ये आपका प्रथम सेमेस्टर का जो syllabus है, इसमें हम आपको बता दें कुल मिला के आपके आठ पेपर होंगे, है ना, जिनमें से तीन पेपर ऐसे हैं जो आपके पचास पचास नंबर के होंगे, बाकी के जो पाँच पेपर हैं वो आपके पच्चीस पच्चीस के होंगे। तो कौन से पेपर पचास नंबर के होंगे, कौन से पेपर पच्चीस नंबर के होंगे, उसका क्या syllabus है, तो आइए देखते हैं। देखो, पहला पेपर आपका हो जाएगा बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया, है ना। ये पेपर आपका पचास नंबर का होगा, तो आपको इसकी तैयारी बहुत अच्छी तरीके से करनी चाहिए, क्योंकि ये ऐसा विषय है जिसको आपने पहले कभी नहीं पढ़ा है, है ना। इसका syllabus आप लोग देख सकते हैं कि देखिए, बाल विकास में आपको क्या पढ़ना है कि जैसे छोटा बालक होता है, क्योंकि आपको बालकों को ही पढ़ाना है, तो छोटा बालक कैसे ग्रोथ करता है, है ना, उसका जो कैसे विकास होता है, कैसे वृद्धि होती है, कैसे कैसे चीज़ें बढ़ती हैं, बाल विकास का अर्थ क्या है, उसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है, उसका स्कोप क्या है, बाल विकास की आवश्यकताएं क्या हैं, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और उनके अंतर्गत कैसे कैसे विकास होते हैं, बालकों के शारीरिक विकास के बारे में, बालकों के मानसिक विकास के बारे में, उनका संवेगात्मक विकास कैसे होता है। तो टोटली यहाँ पर आपको बालक के विकास के विषय में आपको पढ़ना है कि बच्चे का विकास कैसे कैसे होता है। उसके बाद आपका एक और पेपर होता है शिक्षण अधिगम के सिद्धांत। उसमें जैसे मान लीजिए छोटा बच्चा है, है ना, तो आपने ये समझ लिया कि छोटा बच्चा है, इसके बाद वो उसके विषय में आपने जान लिया, भाई वो उस पीरियड तक आपने उसको जान लिया जहाँ तक वो स्कूल में पहुँचने वाला है। इसके आगे का काम क्या है, इसके आगे का काम ये है कि फिर बालक जब आप स्कूल में आ जाएगा तो कहीं ना कहीं उसको पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी। तो अगर वो पढ़ेगा तो दूसरा पेपर आपका होता है शिक्षण अधिगम के सिद्धांत। शुरुआत में आपको इन विषयों के नाम संभवतः हो सकता है देरी से याद हो, लेकिन प्रैक्टिस में आ जाएंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ये वाला भी पेपर आपका पचास नंबर का होगा। और एक बात याद रखिए कि जो पेपर आपके पचास नंबर के हैं उनमें पास होने के लिए आपको पच्चीस नंबर लाना अनिवार्य है। जो पेपर आपके पच्चीस अंकों के हैं उनमें आपको बारह अंक लाना अनिवार्य है। अगर बारह से ग्यारह भी आते हैं तो आप उस विषय में फेल हो जाएंगे, है ना। यहाँ थर्टी थ्री परसेंट वाला रूल नहीं चलता है कि आपके तैंतीस परसेंट आने चाहिए, सत्रह नंबर आ गए तो आप इसमें पास हो गए, ऐसा नहीं होता है। तो दूसरा विषय है आपका शिक्षण अधिगम के सिद्धांत। इसमें शिक्षण का अर्थ, कि हम बच्चों को कैसे पढ़ा रहे हैं, है ना। तो उस टीचिंग का अर्थ क्या है, संप्रेषण यानी कि कम्युनिकेशन, हम अगर बच्चों से बातचीत करते हैं तो एक अच्छा कम्युनिकेशन कैसा होता है। भाई आप लोग एज ए टीचर आप बनने वाले हैं, है ना, तो आपको ये सारी चीज़ें आनी चाहिए कि बच्चा जब छोटा है तो उसके साथ हमें कैसा बिहेवियर करना चाहिए, या बच्चे को जब हम पढ़ा रहे हैं तो हमें कैसे पढ़ाना चाहिए, कैसा संप्रेषण होना चाहिए, शिक्षण के सिद्धांत क्या क्या होते हैं, जब हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो कौन कौन से सिद्धांत, शिक्षण के सूत्र क्या हैं, कौन कौन से ऐसी विधियों का प्रयोग करें जिसके माध्यम से बच्चा चीज़ों को अच्छी तरीके से समझ सके। शिक्षण प्रविधियाँ क्या हैं, नवीन विधाएँ क्या हैं, कौन कौन से ऐसे नए एलिमेंट्स हैं, कौन कौन से ऐसे नए तरीके हैं, कौन कौन सी ऐसी नई युक्तियाँ हैं जिनके माध्यम से हम बच्चों को अच्छी तरीके से शिक्षा प्रदान करा सकते हैं। अगला है सूक्ष्म शिक्षण और शिक्षण के आधारभूत कौशल क्या है, हम शिक्षण की किन किन विधाओं के माध्यम से उनको पढ़ा सकते हैं। अपेक्षित अधिगम स्तर क्या होता है कि किसी एक नियमित जो कक्षा नियमित है उस कक्षा तक हमारा एक जो सेट है कि भाई हम कक्षा दो तक के बालकों को हमें इतना आना चाहिए, तो एक अपेक्षित मतलब हमें अपेक्षा करते हैं कि इस उम्र तक, इस अवधि तक, इस कक्षा तक बच्चों को इतना आना ही चाहिए। शिक्षण अधिगम सामग्री क्या है, जैसे हम लोग जब शिक्षण का मतलब होता है टीचिंग, अधिगम का मतलब है कि भाई हम बच्चों को सिखा रहे हैं, उसके हमने उसके साथ आने वाली जो भी सामग्री है, चाहे डस्टर हो, चार्ट हो, कुछ भी, तो उनके विषय में हमें पढ़ना है, उनका निर्माण कैसे करना है, उनका प्रयोग कैसे करना है, उनका रख रखाव कैसे करना है, तो इन विषय में हम लोग चर्चा करेंगे। आगे है आपका साइंस का। साइंस का जो है आपका ये पच्चीस नंबर का पेपर है। आपने कक्षा आठ तक जो विज्ञान पढ़ी है वही आपको यहाँ सारा मिलेगी। सजीव वस्तुएँ क्या हैं, वनस्पति जगत क्या है, पौधों में प्रजनन और उसके प्रकार क्या है, तो ये सारी चीज़ें आप लोग इसमें पढ़ने वाले। इसके बाद मैथमेटिक्स से देख लो, ये भी बिल्कुल बेसिक सा मैथ है। अगर आप लोग भी deled में प्रवेश ले लें और अगर आप नोट्स खुद से बनाते हैं तो बेटर है। अगर आप लोग चाहते हैं कि नोट्स हमें बने बनाए मिल जाएँ, हमारे नोट्स जो हमने आपको, जो आपके पहले के सीनियर हैं उनको मैंने प्रोवाइड किए, बहुत अच्छा उसका फीडबैक रहा है। तो जो विद्यार्थी अगर लेना चाहें तो ले सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप लोग मैसेज करके पूछ सकते हैं। अगर आप लोग पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ आपको मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। वीडियो के एंड में हम आपको बता देंगे कैसे उसका प्रोसेस है। अगर आप उसको बाइंडिंग के रूप में, बुक के रूप में घर मंगवाना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप करके संपर्क कर सकते हैं। देखो मैथ में आपको क्या पढ़ना है, संख्या या फिर संख्यांक का बोध, अंकों का ज्ञान और स्थानीय मान निकालना, बिल्कुल बेसिक सा है। गुणा और भाग की संकल्पनाएं की संक्रियाएं क्या हैं, भिन्न की संकल्पनाएँ क्या हैं, दशमलव संख्याएँ, बिल्कुल बेसिक सा है इसमें, तो आपको ज़्यादा कुछ पढ़ना भी नहीं पड़ेगा। सामाजिक अध्ययन ये पेपर आपका पचास का है, जैसे मैंने आपको बताया पहला पेपर बाल विकास, दूसरा पेपर शिक्षण एकदम, तीसरा आपका सामाजिक अध्ययन और ये आपका पचास नंबर का पेपर होने वाला है। इसमें इतिहास के विषय में पृथ्वी की मानव की उत्पत्ति और विकास, नदी घाटी सभ्यताएं, वैदिक काल, ये आपको इतिहास पढ़ना है। भूगोल में सौर मंडल, मानचित्र, ग्लोब इत्यादि चीज़ें पढ़नी है। नागरिक शास्त्र भी पढ़ना है, जो लोग आप पढ़ते आए हैं। अर्थशास्त्र के विषय में भी थोड़ा सा आपको पढ़ना है। हिंदी में कुछ खास है नहीं, वही हिंदी भाषा में ध्वनियों को सुनकर समझकर उनका उच्चारण, देवनागरी लिपि की सब जो जो भी लिपियाँ हैं उनको विलोम शब्द, तुकांत इत्यादि चीज़ें पढ़नी है। अर्ध विराम, पूर्ण विराम यानी कि विराम चिन्हों के विषय में ये आपको पढ़ना है और लेखन की जो विधियाँ हैं उनके विषय में आपको पढ़ना है। अगला है संस्कृत। संस्कृत देखो आपको पढ़ना पड़ेगा, संस्कृत भी आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट है।
आसपास की वस्तुओं, पक्षियों, संस्कृत की जानकारी, संज्ञा, लिंग, वचन इत्यादि की जानकारी, ये सारी चीज़ें आती हैं। अब इसमें एक आपका सब्जेक्ट छूट गया, वो आपका कंप्यूटर भी आता है। कौन कौन सा आता है? कंप्यूटर का। तो कंप्यूटर का भी आपको हम syllabus बता देंगे, वो भी आपका पेपर पच्चीस नंबर का होगा, है ना। अब आपको करना क्या है, जो विद्यार्थी अगर पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं, है ना, तो वो लोग इस वाले एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। आठ एम बी का ऐप है, बहुत छोटा सा, स्मूथ, बहुत सुपरफास्ट चलता है। इसके बाद जो विद्यार्थी अगर पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं क्लासेस की, तो वो लोग ये वाला टेलीग्राम, टेलीग्राम आप सर्च करोगे Manish Academy तो आपको ये वाला टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। बाकी जो विद्यार्थी अगर व्हाट्सएप पर कनेक्ट होना चाहते हैं, नोट्स घर मंगवाना चाहते हैं, तो वो लोग चौरानवे ग्यारह छियानवे इक्यानवे बीस, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिए। अगर आपको पेड नोट्स घर मंगवाने हैं तो आप इस पर मैसेज करके भी सूचना प्राप्त कर सकते हैं। इस पर कॉल नहीं करना है, आपको सिर्फ मैसेज ही करना है, आपको मैसेज का रिप्लाई दे दिया जाएगा। बाकी आपकी deled प्रथम सेमेस्टर की क्लासेस कब से शुरू कराई जाएँ, जो विद्यार्थी अगर क्लास करने के लिए इंटरेस्ट हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। फिलहाल आज के इस वीडियो में बस इतना ही। पुनः आपसे भेंट होगी किसी नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। बने रहिए चैनल के साथ। Thank you so much.